So guys finally Motorola Edge 40 smartphone का इंडिया लॉन्च कंफर्म हो चुका है और ये स्मार्टफोन 23 मई को इंडिया के अंदर लॉन्च किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मोटोरोला की तरफ से edge 40 स्मार्टफोन को लॉन्च करने की काफी टाइम से तैयारी चल रही है और जल्द ही दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। फोन के बारे में दोस्तों सभी कंफर्म डिटेल और डिजाइन वगैरह दोस्तों निकलकर सामने आ चुके हैं। इसके साथ ही दोस्तों इसका ऑफिशियल टीजर भी निकलकर सामने आया है। सो आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे Motorola Edge 40 smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में, इसकी डिजाइन के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में किस प्राइस पर देखने को मिलेगा। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहें। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि मोटोरोला अपनी एज सीरीज के अंदर बजट सेगमेंट के काफी बढ़िया स्मार्टफोन लॉन्च करता है। अब इसी सीरीज के अंदर मोटोरोला का नया स्मार्टफोन जल्दी मार्केट के अंदर आने वाला है। तो फटाफट से बात करते हैं Motorola Edge 40 smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहेगा। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है। इसके रियर साइड में आपको ड्यूल कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ ही फ्रंट साइड में एक बड़ी डिस्प्ले पंच होल के कटआउट के साथ में आपको मिलती है। तो स्मार्टफोन की डिजाइन दोस्तों काफी स्टाइलिश दी गई है और डेफिनेटली काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिलेगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.55 इंचेस की एक ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि एक कर्व डिस्प्ले रहेगी। साथ ही फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन और 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेंगे। अगर आपको वीडियोज वगैरह देखना पसंद है तो डेफिनेटली काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 8020 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है। तो 5G connectivity के साथ में काफी कमाल की गेमिंग वगैरह दोस्तों यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कोई भी टास्क को इजीली आप यहाँ पर कंप्लीट कर सकेंगे। इसके साथ ही गाइस यहाँ पर आपको एट जीबी की रैम देखने को मिलेगी जो कि वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग आपको कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाली है। काफी कमाल की स्पीड वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन में आपको मिल जाएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको रियर साइड में ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा 50 मेगापिक्सल का जो कि OIS के सपोर्ट के साथ में आएगा। साथ ही 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अगर वही बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर फ्रंट कैमरे के बारे में, तो 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको मिलता है, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। तो कैमरा सेटअप भी दोस्तों स्मार्टफोन का काफी डिसेंट रहने वाला है, काफी बड़े नंबर्स दिए गए हैं, तो डेफिनेटली काफी कमाल की कैमरा क्वालिटी आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में, तो ऐसे लीक्स निकलकर सामने आ रहे हैं कि यहाँ पर आपको 4400 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी जो कि 68 वाट की वायर चार्जिंग और 15 वाट की वायरलेस चार्जिंग के सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी बैकअप दोस्तों स्मार्टफोन का काफी ठीक ठाक रहने वाला है। इसके साथ ही दोस्तों 68 वाट की फास्ट चार्जिंग है, तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट यहाँ पर आपको ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा, साथ ही टाइप सी का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
इसके अलावा गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर वर्क करेगा तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है अप्रॉक्स 27,000 के आसपास। इसके साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन 23 मई को इंडिया के अंदर लॉन्च किया जाएगा। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन Motorola Edge 40 स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में। आप तक इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे? अगर आपका कोई और भी कमेंट हो गई तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में गाइस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए good bye, have a nice day.